Hello students, hi everyone. चलिए बच्चों, हमारे मैग्नेटिज्म के डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं और बातचीत करते हैं क्या-क्या हमारे कॉन्सेप्ट हैं जो इस चैप्टर के लिए इम्पोर्टेंट है, एज वेल एज हमारे NEET एग्जामिनेशन में भी आ सकते हैं। देखो बच्चों, इस लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले अभी तक हमने जो भी मैग्नेटिज्म के बारे में बातचीत की है उनको एक बार हम समराइज कर लेते हैं। मैंने आपको बताया था जब ये चैप्टर स्टार्ट किया था कि हमारा मैग्नेटिज्म का चैप्टर इलेक्ट्रोस्टैटिक चैप्टर के एकदम सिमिलर है। वे ऑफ डीलिंग जो है कॉन्सेप्ट की वो एकदम सेम है जैसा हम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में करते आ रहे थे। अगर मैं इसी तरीके से पूरे चैप्टर को समराइज करूं तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में सबसे पहले हमने चार्ज को समझा, यहाँ पर बच्चों हमने मैग्नेट्स को समझा, फिर हमने बातचीत की प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज की, इधर हमने बातचीत की प्रॉपर्टीज ऑफ मैग्नेट की। इसके बाद फिर हमने यहाँ पढ़ा इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स, इधर हमने पढ़ा था मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स, इधर डिस्कस किया था इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, यहाँ पढ़ा था हमने मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट। आ रही बात समझ में? उसके बाद फिर मैंने आपको मैथमेटिकल रिजल्ट्स बताए थे, एक मैग्नेट दूसरे मैग्नेट पे कितना फोर्स अप्लाई करेगा, फील्ड कितना प्रोड्यूस करेगा, work done, torque, potential energy, जहाँ भी न्यूमेरिकल हमारे फ्रेम हो सकते हैं वो सारे कॉन्सेप्ट हमने मैग्नेटिज्म के डिस्कस किए थे। क्लियर? तो बेटा अगर मैं इस चैप्टर की बातचीत करूं तो इस चैप्टर को हम टोटल तीन सेगमेंट में डिवाइड कर सकते हैं, तीन हिस्सों में मैं इसे बांट सकता हूं। एक हिस्सा जो अभी तक हमने डिस्कस किया है जिसमें मैग्नेट क्या है, उसकी प्रॉपर्टीज क्या है, कितना फील्ड वो प्रोड्यूस करता है, कितना फोर्स वो अप्लाई करता है, इन सारी बातचीत को हम कर रहे होते हैं। ठीक है, ये हो गया बेटा पोर्शन नंबर वन। इसके बाद आता है हमारा सेकंड पोर्शन जिसमें हम बातचीत करते हैं कैसे मटेरियल को ये अफेक्ट करता है, कौन-कौन से टाइप के मटेरियल को हम मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज के बेसिस पर डिफ्रेंशिएट कर रहे होते हैं। जैसा आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा diamagnetic, paramagnetic and ferromagnetic material, तो अब हम बातचीत करेंगे मटेरियल की, डाईमैग्नेटिक मटेरियल की, पैरामैग्नेटिक मटेरियल की, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की, इनसे रिलेटेड प्रॉपर्टीज की, इनमें प्रोड्यूस होने वाले मैग्नेटिक फील्ड के स्ट्रेंथ के बारे में। ये हमारा सेकंड सेगमेंट है। और इसका एक थर्ड सेगमेंट होता है जिसमें हम बातचीत करते हैं अर्थ मैग्नेटिक फील्ड के बारे में। तो अभी बेटा हम आज के इस लेक्चर में सेकंड सेगमेंट की बातचीत करेंगे, फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम बातचीत करेंगे अर्थ मैग्नेटिक फील्ड के बारे में। तो आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं हम इसका सेकंड सेगमेंट।
देखो बच्चों, सेकंड सेगमेंट में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ मटेरियल के बारे में, और मटेरियल में मैं आपको बताऊंगा बेटा तीन टाइप के मटेरियल, डाईमैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक। हम एकदम बेसिक से स्टार्ट करेंगे, क्यों इनको डाई, पैरा और फेरो में डिफ्रेंशिएट किया गया। फिर हम बातचीत करेंगे डाई मैग्नेटिक क्या है, पैरामैग्नेटिक क्या है, फेरोमैग्नेटिक क्या है, इनकी प्रॉपर्टीज क्या-क्या हैं, इन सबको हम डिटेल में समझने का ट्राई करेंगे और कैसा न्यूमेरिकल हमारा यहाँ पर फ्रेम हो सकता है उसके बारे में भी बातचीत करेंगे कि कैसा क्वेश्चन इस वाले पोर्शन से अपना आ सकता है। यहाँ तक आ रही है बात समझ में? तो ये हमारे आज के लेक्चर का डिस्कशन है। बेटा इस मटेरियल को या इस डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको पहले कुछ बेसिक टर्म्स बताऊंगा। उन बेसिक टर्म्स को हम यहाँ पर यूज में लेते हैं। उन बेसिक टर्म्स को अगर समझ लिया जाए तो मटेरियल्स के डिफ्रेंशिएट करना थोड़ा आसान हो जाता है। तो पहले बातचीत कर लेते हैं बेटा उन बेसिक टर्म्स के बारे में। तो हेडिंग डालो, first topic, important terms of magnetism, important terms of magnetism. और अगर बेटा मैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट टर्म्स की बातचीत करूं तो पांच टर्म्स की हम बातचीत करेंगे। एक होता है बेटा हमारा Magnetizing Field, that is denoted by H. Second होगा बेटा हमारा magnetic induction, that is also called magnetic field, which is denoted by B. यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड एक जैसा साउंड कर रहे हैं लेकिन दोनों में डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है उसको भी हम डिटेल में समझेंगे, ठीक है। थर्ड होता है बेटा हमारा intensity of magnetization, intensity of magnetization, third हम इस प्रॉपर्टी को समझेंगे। Fourth is magnetic susceptibility, intensity of magnetization that is denoted by I and it is denoted by chi. ये x का एक्सटेंडेड फॉर्म है जिसको हम बोलते हैं काई, ठीक है। And fifth is magnetic permeability, जो मैंने आपको बताया भी था लास्ट चैप्टर में कि परमिएबिलिटी को भी हम डिटेल में समझते हैं अगले चैप्टर में। तो अब हम बातचीत करेंगे Magnetic Permeability की भी। इन पांच टर्म्स को पहले हम समझ लेते हैं। इन पांच टर्म्स को समझने के बाद चैप्टर को, मैग्नेटिक मटेरियल्स को डिफ्रेंशिएट करना हमारा आसान होता है। तो यहाँ पर H क्या है, B क्या है, I, chi और म्यू का मतलब क्या है, एक एक चीज को बेटा डिटेल में समझने का ट्राई करते हैं। मैं थोड़ा एसी ज़्यादा कर देता हूँ।
देखो बच्चों, जैसे मैं सबसे पहली टर्म ले लेता हूँ मैग्नेटाइजिंग फील्ड। एक एक टर्म आपस में रिलेटेड है, हर टर्म को आप अच्छे से समझना। मैं जितने भी कॉन्सेप्ट बोलूँ एक एक कॉन्सेप्ट को आप अच्छे से समझना, तो आपको कहीं भी कोई भी क्वेरी यहाँ पर नहीं आने वाली। जैसे मान लो आपके पास बेटा ये कोई भी एक मैग्नेट है, ये मेरे पास कोई भी मैग्नेट है, सीधी सी बात है मैग्नेट है तो ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। या मैं बोल दूं मेरे पास एक ऐसा मटेरियल है जो कि मैग्नेटिक फील्ड को सपोर्ट करता है, मतलब कि ये खुद भी एक मैग्नेट की तरह बिहेव करता है, तो ये भी अपना एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। आ रही बात समझ में? तो कोई भी मेरे पास एक ऐसा सोर्स है जिससे मेरे से पास मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है, राइट। तो चाहे ये सोर्स हो चाहे ये सोर्स हो। अब आपके पास दूसरा एक डिटेक्टर है, ये डिटेक्टर क्या कर रहा है, कितना मैग्नेटिक फील्ड इसने प्रोड्यूस किया है उसकी रीडिंग को ये देने वाला है। भाई कितना प्रोड्यूस कर रहा है उसको रीड भी तो हमें करना है, उसकी रीडिंग को कौन दे रहा है बच्चों, ये डिटेक्टर डिटेक्ट करके बता रहा है कि भाई इतने टेस्ला का मैग्नेटिक फील्ड इसने प्रोड्यूस किया है। क्लियर? तो देखो बच्चों, जैसे ही मैंने मैग्नेट को वैक्यूम में रखा तो डिटेक्टर ने अपनी एक रीडिंग दे दी कि इसने आर वन वैल्यू का मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस किया, राइट। अब मैं इस मैग्नेट को वाटर में इमर्ज कर देता हूं तो वहां पर भी ये मैग्नेटिक फील्ड तो प्रोड्यूस करेगा, लेकिन डिफरेंस क्या होगा कि जो स्ट्रेंथ है मैग्नेटिक फील्ड की वो थोड़ी अलग हो जाएगी। अब मैं बोल देता हूं बेटा, जैसे ही मैंने इसको वाटर में रखा तो वाटर में इसने रीडिंग दे दी हमें आर टू, करेक्ट। या मैं बोल देता हूं मैंने इसको कोई भी वुडन ब्लॉक में बंद कर दिया, फिर मैंने रीडिंग को चेक किया तो इसने कोई भी रीडिंग दे दी मुझे आर थ्री। या मैंने इस मैग्नेट को कोई भी ग्लास के केज में बंद कर दिया तो इसने मुझे रीडिंग दे दी आर फोर। आ रही बात समझ में? That means ये जो सोर्स था ये अपना एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर रहा था, कितना मैग्नेटिक फील्ड ये प्रोड्यूस कर रहा है उसको मैं रीड कर रहा हूँ डिटेक्टर की हेल्प से। डिटेक्टर की हेल्प, जब मैंने इसको वैक्यूम में रखा तो डिटेक्ट, डिटेक्टर ने एक रीडिंग दी आर वन, जब मैंने इसको बेटा वाटर में रखा तो इसने एक रीडिंग दी आर टू, जब मैंने इसको वुडन ब्लॉक में रखा तो एक रीडिंग दी, ऐसे ग्लास में रखा तो इसने एक रीडिंग दी। इस तरह से मुझे अलग-अलग रीडिंग मिली, करेक्ट। अब आप सोच के देखो, ये जो सोर्स है ये सोर्स तो एक फिक्स अमाउंट का ही अपना मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहा होगा। भाई जैसे मैं हूं, मैं एक फिक्स अमाउंट का फोर्स अप्लाई कर रहा हूं सारे ऑब्जेक्ट पर, लेकिन रबड़ है वो ज़्यादा कंप्रेस होगी, आयरन ब्लॉक है वो बिल्कुल भी कंप्रेस नहीं होगा या मामूली कंप्रेस होगा। मतलब कि मैंने फोर्स तो सेम लगाया लेकिन मेरा इफेक्ट ज़्यादा नोटिस कहाँ पर हुआ था, रबर वाले केस पर मैं उसे अच्छे से ऑब्जर्व कर पा रहा था। क्लियर? सेम वे में ये जो मैग्नेटिक सोर्स है ये मैग्नेटिक फील्ड तो सेम अमाउंट का ही प्रोड्यूस करेगा, बट जब मैंने इसको वैक्यूम में रखा तो इसकी रीडिंग अलग थी, वाटर में अलग थी, वुडन में अलग थी और ग्लास में अलग थी।
डेट मीन जैसे ही इसको मीडियम के इफेक्ट में रखा गया तो इसके कारण प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू में चेंज हो गया। बात आ रही है समझ में जो मैं बोलना चाह रहा हूं कि जो ये सोर्स है इसके कारण प्रोड्यूस होने वाला मैग्नेटिक इफेक्ट सेम अमाउंट का है, सेम स्ट्रेंथ का है, बट अलग-अलग मीडियम के कारण इसकी जो वैल्यू है वो नेट वैल्यू चेंज हो गई, क्योंकि उसमें मीडियम का इफेक्ट भी एड ऑन हो गया। कि मीडियम अगर सपोर्टिव था तो वैल्यू बढ़ जाएगी, मीडियम अगर सपोर्टिव नहीं है तो वैल्यू कम हो जाएगी। अल्टीमेटली जो उसकी एक्चुअल वैल्यू है वो ना मिलके मीडियम के इफेक्ट के साथ डिटेक्टर हमें वैल्यू दे रहा है, करेक्ट। तो देखिए बच्चों यहाँ पर दो टर्म होती हैं, एक होता है मैग्नेटाइजिंग फील्ड और एक होता है मैग्नेटिक इंडक्शन और मैग्नेटिक फील्ड। जो ये एक्चुअल वैल्यू प्रोड्यूस कर रहा है, जो ये एक्चुअल इफेक्ट अपना निकाल रहा है, उस इफेक्ट को बोलते हैं हम मैग्नेटाइजिंग फील्ड, मतलब कि उसे डिनोट करते हैं एच से। बट जो ओवरऑल हमें इफेक्ट मिलता है, जो डिटेक्टर हमें रीडिंग दे रहा है, जिसमें मीडियम का इफेक्ट भी अपना इंक्लूड है, इसको बोलते हैं हम मैग्नेटिक फील्ड या मैग्नेटिक इंडक्शन। आ रही बात समझ में? इसको मैं अगले पेज पे ड्रॉ कर देता हूँ। ये अपने पास सोर्स है मैग्नेटिक का, इससे स्ट्रेंथ आ रही है 10, लेकिन यहाँ पर ये मीडियम होने के कारण डिटेक्टर जो रीडिंग डिटेक्ट कर रहा है वो ग्रेटर देन 10 और लेस देन 10 होगी, ठीक है, क्योंकि इसमें मीडियम का इफेक्ट भी एड ऑन हो गया। तो ये जो 10 वैल्यू है ये तो एच है, और ये जो नेट वैल्यू है इसको बोलते हैं हम बी। जो बेटा अपनी एक्चुअल वैल्यू है वो तो क्या होगी एच, और जो ओवरऑल वैल्यू आ रही है हमारी after including the medium effect, that is called magnetic field, correct. इसलिए अगर मैं इन दोनों को रिलेट करूं तो इनमें रिलेशन बनता है बेटा B that is equal to mu H. Here mu is called permeability of medium. Permeability लेने का पर्पस क्या रहा कि यहाँ से मीडियम का इफेक्ट एड ऑन हो गया। Here mu is called permeability of medium. Here H is a magnetizing field, that is the actual magnetic effect, that is a magnetizing field, जिसको अगर सीधे सीधी लैंग्वेज में बोलें तो actual magnetic effect produced by source, and here B is the overall magnetic effect. B is the overall magnetic effect, H is the actual magnetic effect. Clear? और इनका रिलेशन होगा B equal to mu H for medium और अगर यहाँ पर वैक्यूम में रखा जाता तो म्यू की जगह आ जाता म्यू नॉट एच। वैक्यूम के लिए क्या आता? म्यू नॉट एच, जबकि मीडियम के लिए अपना आएगा म्यू एच। आ रही है बात समझ में? इस तरीके से हम बेटा इसका कॉन्सेप्ट को कंक्लूड करते हैं। दो टर्म, एक हो गई अपनी मैग्नेटाइजिंग फील्ड, एक हो गई मैग्नेटिक फील्ड, दोनों में डिफरेंस आपको समझ में आ रहा है, ठीक है, कि इसने जो प्रोड्यूस किया वो एच है और जो ओवरऑल इफेक्ट आया वो बी है, और रिलेशन होगा B equal to mu H, correct. यहाँ तक कोई डाउट है तो बताओ। चलिए इस वाले पॉइंट को नोट डाउन करो, फिर अगली थर्ड टर्म की बातचीत करते हैं, Intensity of Magnetization. क्लियर? तो ये तो हो गया बेटा हमारी दो क्वांटिटीज एच और बी के बारे में बातचीत। अब बातचीत करते हैं हमारी third quantity, that is Intensity of Magnetization. इसका मीनिंग क्या है, ठीक है। ये सारी टर्म्स हम यूज में लेंगे एक साथ, इसलिए हम एक एक टर्म को डिफाइन कर रहे हैं और इन पर न्यूमेरिकल भी फ्रेम हो जाए तो इनके बारे में हमें पता रहे। देखो बच्चों, अगर मैं Intensity of Magnetization की बातचीत करूं, सबसे पहले यहाँ पर वर्ड यूज में आ रहा है मैग्नेटाइजेशन, जिसका मतलब है कि कोई भी मटेरियल को मैग्नेटाइज किया जा रहा है, ठीक है। Intensity of Magnetization उस बिहाफ पर मैं बोल सकता हूं कितना ज़्यादा मटेरियल को मैग्नेटाइज किया गया है, उस चीज़ को ये, उस पैरामीटर को ये रीड करता है, ठीक है। It just evaluate कि कोई भी मटेरियल कितना इंटेंसिटी से मैग्नेटाइज हुआ है। अब देखिए कहानी है क्या है, मान लो कि ये कोई भी एक मटेरियल है, अभी ये बिल्कुल भी मैग्नेटाइज नहीं है, इसमें कोई भी मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज नहीं है, राइट। मैंने इसको कोई भी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया। जैसे मैंने इसको एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखा तो एज पर इट्स नेचर कि अगर ये मैग्नेटिक फील्ड सपोर्टिव है तो अल्टीमेटली ये मैग्नेटाइज होना स्टार्ट होगा। धीरे धीरे क्या होगा, मैग्नेटाइज होना स्टार्ट होगा। और कितना ज़्यादा मैग्नेटाइज हुआ है वो डिपेंड करेगा इसके अंदर कितना ज़्यादा मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट प्रोड्यूस हुआ है। सीधी सी बात है, जितना ज़्यादा मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट होगा मटेरियल उतना ही स्ट्रॉन्गर मैग्नेट में कन्वर्ट होगा, डेट मीन मटेरियल उतना ही ज़्यादा मैग्नेटाइज होगा, राइट। तो अल्टीमेटली हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं बेटा Intensity of Magnetization that is denoted by I is the ratio of magnetic dipole moment per unit volume. It is the magnetic dipole moment produced in the material per unit volume. एक पर यूनिट वॉल्यूम में जितना ज़्यादा डाइपोल मोमेंट आएगा उतना ज़्यादा मटेरियल मैग्नेटाइज होगा, उतनी ज़्यादा इसकी Intensity of Magnetization होगी। अरे बात समझ में? ये तो हो गया इसको डिफाइन करने का तरीका, क्लियर कि Intensity of Magnetization just a parameter to evaluate how, how the material is magnetized in external magnetic field, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पर लिखूंगा कितना ये मैग्नेटाइज हुआ है, it is evaluated by magnetic dipole moment per unit volume.
क्लियर? अब देखिए दूसरा यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि ये जो मटेरियल है ये कितना ज़्यादा मैग्नेटाइज होगा, इसका कितना ज़्यादा Intensity of Magnetization होगा। एक तो बेटा ये डिपेंड करेगा कि इसको कितने स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड में रखा गया है। एक तो ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि इसको कितने स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड में रखा गया है। जितने ज़्यादा स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड में रखोगे उतना ज़्यादा पॉसिबिलिटी होगी मटेरियल की मैग्नेटाइज होने की। सीधी सी बात है, एक तो एक टेस्ला का मैग्नेटिक फील्ड है, एक दस हज़ार टेस्ला का मैग्नेटिक फील्ड है। दोनों में अगर आपने आयरन ब्लॉक को रखा है तो दस हज़ार टेस्ला वाले में मटेरियल ज़्यादा मैग्नेटाइज होगा। डेट मीन एक तो ये डिपेंड करता है बेटा अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड पर। अगर मैं यहाँ पर प्रपोजनल साइन हटा देता हूँ तो यहाँ पर एक कांस्टेंट आ जाता है chi, and here chi is called magnetic susceptibility, जो अभी मैंने आपको बताया था, ठीक है। And it depends on the nature of material. ये अलग-अलग मटेरियल के लिए इसकी वैल्यू अलग-अलग होती है। कॉपर के लिए अलग है, आयरन के लिए अलग है, स्टील के लिए इसकी वैल्यू अलग है, प्लेटिनम के लिए इसकी वैल्यू अलग है, ठीक है। डेट मीन मैं बोल दूंगा कि जो मटेरियल मैग्नेटाइज होने वाला है, एक तो वो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड पर डिपेंड कर रहा है, दूसरा साथ ही साथ डिपेंड कर रहा है उस मटेरियल के नेचर पर। और नेचर को जज कौन कर रहा है बेटा? ये काई। क्लियर? और इसी काई के कारण हम मटेरियल को तीन पार्ट्स में बाइफर्केट कर पाते हैं, डाई, पैरा और फेरो। इसी की वैल्यू की रेंज के बेसिस पर हम बोलते हैं मटेरियल डाई मैग्नेटिक होगा या पैरामैग्नेटिक होगा और फेरोमैग्नेटिक होगा। अरे बात समझ में? तो ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इस पर भी हमें न्यूमेरिकल मिल जाता है। तो थर्ड टर्म हो गई बेटा हमारी Intensity of Magnetization. पहले टर्म की डेफिनेशन, कितना ज़्यादा मटेरियल मैग्नेटाइज हुआ है इसको इवेल्युएट करने का तरीका होता है Intensity of Magnetization, जो डिफाइन होता है magnetic dipole moment per unit volume से। कितनी ज़्यादा होगी वो डिपेंड करेगा एक तो नेचर ऑफ मटेरियल पे और एक डिपेंड करेगा अप्लाइड मैग्नेटाइजिंग फील्ड पर। जितना ज़्यादा मैग्नेटाइजिंग फील्ड में अप्लाई करूंगा उतना ज़्यादा ये प्रोड्यूस होता है। करेक्ट? क्लियर है ये चीज़? चलिए फोर्थ टर्म पे आते हैं। हाँ जी, अपने बेटा फोर्थ टर्म है that is called magnetic susceptibility. देखो बच्चों, इस टर्म को समझने का ट्राई करते हैं। मैग्नेटिक सस्पेटेबिलिटी टर्म का मतलब क्या है, कैसे हम इस टर्म को भी डिफाइन करते हैं। देखो बच्चों, मैंने बोला it depends on nature of material. पहली बात, अलग-अलग टाइप के मटेरियल के लिए इसकी वैल्यू अलग-अलग होती है और इसी के बिहाफ पर हम तीनों टाइप के मटेरियल लिखते हैं, डाई, पैरा और फेरो। इसकी एक पर्टिकुलर रेंज है, ठीक है। अगर काई माइनस वन से जीरो में होता है तो मटेरियल को बोलते हैं हम डाई मैग्नेटिक। इस बात को मैं आपको आगे भी बताऊंगा।
ठीक है, अगर काई की वैल्यू 0 से 1 के बीच में होती है तो मटेरियल को बोलते हैं पैरामैग्नेटिक, और काई की वैल्यू 1 से काफ़ी बड़ी होती है तो मटेरियल्स होते हैं हमारे फेरोमैग्नेटिक। डेट मीन इसकी वैल्यू के बेसिस पर हम बता देंगे कि मटेरियल कौन सा होगा। आ रही बात समझ में? डिफाइन कैसे होगा? तो अभी मैंने बताया बेटा chi that is equal to हो जाएगा intensity of magnetization upon H. आ रही बात समझ में? इस तरीके से डिफाइन होगा, ना ही ये आई पे डिपेंड करेगा ना ही एच पे, क्योंकि इसकी वैल्यू तो मटेरियल के लिए फिक्स होती है। हालांकि टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर के साथ साथ टेम्परेचर को चेंज करने पर इसकी वैल्यू भी चेंज होती है। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि अगर टेम्परेचर बढ़ाया जाए तो मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ कम होती हैं, तो सीधी सी बात है काई टेम्परेचर बढ़ाओगे तो मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ कम होंगी, डेट मीन्स काई की वैल्यूज अपनी कम होती हुई चली जाएगी। आई बात समझ में नहीं आई? क्लियर? तो बेटा ये फोर्थ टर्म हो गई जो कि मटेरियल के नेचर को डिसाइड करती है कि मटेरियल कितना ज़्यादा मैग्नेटिक सपोर्टिव है या मैग्नेट के अगेंस्ट में है। सपोर्टिव है तो वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी, अगेंस्ट में है तो वैल्यू नेगेटिव होगी। करेक्ट? ये होती है हमारी फोर्थ टर्म। चलिए अगली बातचीत करते हैं। नेक्स्ट टर्म होती है बेटा fifth, that is magnetic permeability. Bar bar use में आ रही थी, चलो इस बात को भी हम समझ लेते हैं। That is denoted by mu. देखो बच्चों, जैसे कोई भी सोर्स है, उस सोर्स से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है और मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होकर उस पर्टिकुलर मीडियम में आएगा जिसमें मैग्नेट को रखा गया है। मान लो एक बार तो मैंने बेटा इस मैग्नेट को वैक्यूम या एयर में रखा, इसके आसपास की जो सराउंडिंग है वो क्या है, वैक्यूम या एयर है। एक बार मैं बोल देता हूं कि ये जो मैग्नेट है इसके आसपास की सराउंडिंग है बेटा वाटर। एक बार मैं बोल देता हूं बेटा ये जो मैग्नेट है इसके आसपास की जो सराउंडिंग है वो है ग्लास। ठीक है, जो मैग्नेट है मैं इसको बेटा सराउंडिंग में रख रहा हूं, यहाँ पर एक बार तो लिखा है वैक्यूम, एक बार मैं ले लेता हूँ वाटर है, एक बार मैं ले लेता हूँ बेटा मैग्नेट के आसपास की जो सराउंडिंग है वो है ग्लास। क्लियर? अब देखिए बच्चों, अगर मैग्नेट के आसपास की सराउंडिंग वैक्यूम है, क्लियर, तो इसके कारण मैग्नेटिक फील्ड आएगा B that is equal to होता है म्यू नॉट इंटू एच। लेकिन अगर इसके आसपास की सराउंडिंग वाटर या कोई अनदर मीडियम है तो मैग्नेटिक फील्ड इसके कारण आता है, इसको लिखते हैं हम B equal to mu H. और अगर मैं यहाँ पर म्यू की वैल्यू की बातचीत करूं तो म्यू होता है बेटा mu naught into mu R, जहां पर म्यू नॉट की वैल्यू हमें ऑलरेडी पता होती है four pi into ten to the power minus seven, and here mu R is called relative permeability.
म्यू आर अपना क्या होता है बच्चों, रिलेटिव परमिएबिलिटी। आ रही बात समझ में? इस तरीके से हम इसको लिख रहे होते हैं। म्यू नॉट की वैल्यू ये है, म्यू आर होता है हमारा रिलेटिव परमिएबिलिटी, ये एकदम सिंपल सा है, और बी इक्वल टू होता है बच्चों हमारा म्यू एच, करेक्ट। तो ओवरऑल कॉन्सेप्ट बना क्या, काई जो था ये तो रिलेट कर रहा था बच्चों मटेरियल को कि मटेरियल में कितना मैग्नेटिक फील्ड आएगा, जबकि जो म्यू है ये रेफर करता है बेटा मीडियम के मैग्नेटिक इफेक्ट को कि कोई भी मीडियम मैग्नेटिक इफेक्ट के लिए कितना ज़्यादा सपोर्टिव है। जितना ज़्यादा म्यू की वैल्यू होगी उतना ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड हमें प्रोड्यूस होगा, उतना ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू डिटेक्ट होने वाली है। डेट मीन मैं बोल दूंगा कि म्यू यहाँ पर मीडियम के मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को डिनोट करता है, और जितना ज़्यादा म्यू होगा उतना ज़्यादा मीडियम में मैग्नेटिक फील्ड हमें डिटेक्ट होने वाला है, उतना ज़्यादा मीडियम में मैग्नेटिक फील्ड आने वाला है। तो ये जो दोनों टर्म हैं इनका फाइनल जो कॉन्सेप्ट है वो सेम है कि ये दोनों टर्म मैग्नेटिक इफेक्ट के बारे में बातचीत करते हैं, लेकिन एक मटेरियल के मैग्नेटिक इफेक्ट के बारे में बातचीत करता है और एक बातचीत करता है मीडियम के इफेक्ट के बारे में, ठीक है। लेकिन दोनों का जो सेंस है वो एकदम सेम है। आ रही बात समझ में? तो यहाँ पर बेटा इसकी वैल्यू होती है mu naught into mu R, mu R होता है रिलेटिव परमेबिलिटी, जिसकी वैल्यू आपको गिवन होगी, करेक्ट। तो ये मैंने पांच टर्म्स आपको बताई हैं, इन पांच टर्म को हम यूज में लेते हैं जब भी मैं मटेरियल को क्लासीफाई करूंगा। समझ लो, एक तो था मैग्नेटाइजिंग फील्ड, जो कि सोर्स अपना एक्चुअल मैग्नेट, मैग्नेटिक इफेक्ट निकाल रहा है, उसको बोलते हैं मैग्नेटाइजिंग फील्ड। लेकिन डिटेक्टर जब इसे रीड करता है तो उसके साथ वो मीडियम का इफेक्ट भी काउंट कर लेता है, तो जो नेट रीडिंग आती है वो होती है अपनी मैग्नेटिक इंडक्शन या मैग्नेटिक फील्ड। और इनका रिलेशन बनता है अपना B equal to mu H, vacuum के लिए बनता है बच्चों हमारा B equal to mu naught H, correct. पहली बात। अगला था इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन, जो हम मटेरियल के लिए डिफाइन कर रहे थे कि कोई भी मटेरियल को अगर मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाए तो वो मैग्नेटाइज होना स्टार्ट होगा। कितना ज़्यादा वो मैग्नेटाइज हुआ है वो डिसाइड होता है उसमें कितना मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट प्रोड्यूस हुआ है। That's why it's defined as magnetic dipole moment per unit volume, correct. अगला रिलेशन मैंने बताया कि आई जो है ये मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट जो प्रोड्यूस होगा वो किसके कारण हुआ है, जब मैंने मटेरियल को कोई एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखा। और जितना ज़्यादा अपना एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड होगा उतना ज़्यादा मटेरियल मैग्नेटाइज होगा, उतनी ज़्यादा उसके अंदर इंटेंसिटी प्रोड्यूस होगी। डेट मीन आई जो है वो एच के प्रोपोर्शनल रहेगा। और अगर बेटा मैं यहाँ प्रोपोर्शनल साइन हटा देता हूँ तो यहाँ एक कांस्टेंट आ जाता है काई, अल्टीमेटली बन जाता है I which is equal to chi into H. यहाँ पर काई को हम बोलते हैं मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी।
ठीक है। फिर मैंने बेटा इस टर्म को समझाया कि ये जो है ये मटेरियल के नेचर को डिफाइन करता है, जिसकी वैल्यू फिक्स होती है, इसी के बेसिस पे हम डाई, पैरा और फेरो को अलग-अलग बनाते हैं, ठीक है। और ये टेम्परेचर पे भी डिपेंड करता है, टेम्परेचर बढ़ाने के साथ-साथ काई की वैल्यू जनरली कम होती है। अगला मैंने बताया परमिएबिलिटी, जो कि मीडियम का इफेक्ट है। यहाँ पर हम बच्चों मीडियम के बारे में बातचीत करते हैं कि मीडियम कितना मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहा है, मैग्नेटिक इफेक्ट के लिए ये मटेरियल कितना सपोर्टिव है, कितना सपोर्टिव नहीं है, ये पूरा डिस्कशन हम यहाँ पर करते हैं। ये मैंने बेसिक आपको पाँच टर्म्स बताई हैं। मैंने बोला कि काई और म्यू जो है बेटा, इन दोनों का जो कॉन्सेप्ट है वो एकदम सेम है, इसलिए यहाँ पर इनको हम रिलेट भी करते हैं। अगर ये भी आपसे पूछ ले relation between chi and mu, अगर बेटा मैं इस रिलेशन के बारे में बातचीत करूं तो सीधा सीधा यहाँ पर रिलेशन डिफाइन होता है mu R that is equal to होता है वन प्लस काई। यहाँ से आप सीधा सीधा देख सकते हो mu R which is equal to होता है वन प्लस काई, काई की वैल्यू पता है तो म्यू आर की वैल्यू भी हमारी डिटरमाइन हो जाएगी। इस बात को आप प्रूफ भी कर सकते हो, प्रूफ आपके ट्वेल्थ क्लास के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, बस कॉन्सेप्ट समझने के लिए अगर आप समझना चाहो तो समझ भी सकते हो। ऐसे मान लो ये कोई सोलेनॉइड है, इसमें करंट फ्लो हो रहा है आई, तो बच्चों ये प्रोड्यूस करेगा magnetic field that is equal to होगा म्यू नॉट एन आई, और आपने पढ़ रखा बी इक्वल टू होता है म्यू नॉट एच, तो इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, राइट। अगर मैं इसके अंदर कोई मटेरियल फिल कर दूं तो अब आप बोलोगे ये जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा that will become mu N I, या मैं इसको लिखना चाहूँ तो इसको लिख सकता हूँ म्यू इंटू एच, करेक्ट। दूसरे तरीके से अगर आप इसको लिखना चाहो कि यहाँ पर ये जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ है, एक तो करंट कैरिंग कॉइल के कारण आया है, प्लस इसमें ये जो मटेरियल रख दिया था ये मटेरियल मैग्नेटाइज हुआ और इसने अपना एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस किया। जैसे एक तो डायरेक्ट निकाल लिया मैग्नेटिक फील्ड इतना होगा। अगर इसको दूसरे तरीके से समझा जाए तो कैसे समझ सकते हैं, एक तो इस वायर में करंट फ्लो हो रहा है, ओवरऑल ये प्रोड्यूस करेगा मैग्नेटिक फील्ड, तो इसके कारण एक मैग्नेटिक फील्ड आया, प्लस ये जो मटेरियल इसके अंदर रखा था ये मटेरियल मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है तो ये मैग्नेटाइज हो गया, इसने अपना भी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस किया, that mean इस मटेरियल का अपना एक मैग्नेटिक फील्ड आया, राइट। अगर बेटा मैं यहाँ पर लिखूं नेट मैग्नेटिक फील्ड तो था हमारा म्यू एच, वायर के कारण तो आया था कितना था अपना म्यू नॉट एच, मटेरियल के कारण हमारा कितना मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। अगर मैं इसके बारे में बातचीत करूं कि मटेरियल ने कितना मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस किया होगा, that will become equal to mu naught into I, क्योंकि मटेरियल में क्या आता है अपना आई।
राइट। बस यहाँ पर वैल्यूज को पुट कर दो, ये हो जाएगा आपका mu naught mu R H, ये है बेटा म्यू नॉट एच, ये है म्यू नॉट आई को आप लिख सकते हो काई इंटू एच, तो म्यू नॉट एच से म्यू नॉट एच कट करोगे तो ये आएगा mu R equal to one plus chi. इस तरीके से इसे आप ड्राइव भी कर सकते हो। Here derivation is not important, result is important कि दोनों टर्म का मतलब सेम है, जो म्यू आर है वही काई है, डिफरेंस इतना है ये मटेरियल के लिए बातचीत करता है जबकि ये मीडियम के लिए बातचीत करता है। आ रही बात समझ में? ये पांचों टर्म क्लियर है, करेक्ट? तो बच्चों इन पांच टर्म्स के रेस्पेक्ट में अब हम टाइप्स ऑफ मटेरियल की बातचीत करेंगे, कौन-कौन से टाइप्स के मटेरियल होते हैं, क्या-क्या उनकी प्रोसेस फॉलो होती है। अगर आपकी इस वाले सेगमेंट से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है इन पांचों टर्म्स में तो आप अपने रेस्पेक्टिव टेलीग्राम ग्रुप पर पूछ सकते हो, right. So thank you for watching this video. Now will continue types of material in the next video. Thank you.